हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर the genuine information. और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों आज है 2 अगस्त 2021 और आज की डेट पे टाटा पावर की शेयर के अंदर हमें बम्पर तेज़ी देखने को मिला। तेज़ी के पीछे रीज़न क्या है, चलिए यहाँ पे हम सब कम्प्लीटली डिस्कशन करेंगे। और उसके साथ साथ टाटा पावर के अंदर आज की डेट पे आपका क्या रणनीति हो सकता है, क्या बाई करे, फ्रेश पोजीशन बनाए या होल्ड करे शेयर है तो, या सेल करके निकल जाए, सब कुछ डिटेल में बताऊंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो एंजल ब्रोकिंग जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है और अकाउंट ओपनिंग फीस बिल्कुल ही जीरो है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक और आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आज है 2 अगस्त 2021। आज की डेट पे तो मार्केट ओपन होने के बाद से ही टाटा पावर के अंदर मजा आ गया, सीधा सीधा 7% की जंप लगा दिया आज एक ही दिन के अंदर। दोस्तों ये जो ब्रेकआउट आया आज की डेट पे, ये ब्रेकआउट आएगा ये मैं आपको बहुत पहले से ही बता रहा था, खरीदारी करने का बहुत पहले से राय दे रहा था। मतलब ना जाने कितने ज़्यादा वीडियो बनाया है टाटा पावर के ऊपर की हमेशा मैं आपको बोल रहा था कि जब भी बाइंग लेवल आ रहा है तभी मैं आपको वीडियो बना के या कोई भी न्यूज़ आए तो बार बार अलर्ट कर रहा था कि इसके अंदर आप इग्नोर मत कीजिए, बेस्ट बाइंग लेवल पर चल रहा है तो शेयर को उठाइए। देखते देखते आज की डेट में अच्छा खासा ब्रेकआउट आ चुका है, जो कि इसका प्रीवियस हाई था 132 रुपये का लेवल, आज की डेट पे क्रॉस करके ऊपर 134 का आसपास टच किया एंड उसके ऊपर ही आज के जाके क्लोजिंग दिया। ये शेयर दोस्तों अभी रुकने वाला नहीं है। अब ये तेज़ी के पीछे दोस्तों सिर्फ एक दो रीज़न नहीं, बहुत सारा रीज़न है। मैं आपको एक एक करके बोलता हूँ। आज का वीडियो दोस्तों प्लीज़ मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ पूरा अंत तक जरूर देखना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाला है। सबसे पहला रीज़न दोस्तों टाटा पावर आज भागने का, वो है टाटा मोटर्स के साथ पार्टनरशिप। ये पार्टनरशिप का न्यूज़ बहुत पहले ही आया था, बट उसका इफेक्ट दोस्तों हमें बहुत सारे न्यूज़ मिला के आज की डेट में ब्रेकआउट के रूप में देखने को मिला। क्योंकि टाटा पावर जो कि टाटा मोटर्स का गोल है 2025 तक ऑलमोस्ट 10 से ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इंडिया के अंदर लॉन्च करने का, तो उसका जो चार्जिंग स्टेशन होगा वो टाटा पावर इंस्टॉल कर रहा है। और उसके साथ साथ टाटा पावर का भी HPCL के साथ भी यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ है। मतलब HPCL का जो पेट्रोल पंप है वहाँ पे टाटा पावर का अभी से जो चार्जिंग स्टेशन है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है वो रखेगा। तो बेसिकली पावर इलेक्ट्रिक मतलब EV के ऊपर काम कर रहा है कंपनी, तो लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। दूसरा पॉइंट, कंपनी 100% रिन्यूएबल कर दिया है दिल्ली के अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वहाँ के अंदर। रिन्यूएबल मतलब टाटा पावर ने जो एनर्जी बनाता था वो पहले कोई दूसरा जो ऑयल हो गया, कोल हो गया, ये सब से बनाता था, बट अभी के आज की डेट में विंड पावर, सोलर पावर इससे बना रहा है। तीसरा जो पॉइंट है, कंपनी सोलर पावर के ऊपर काम कर रहा है और उसके साथ साथ बड़े बड़े प्रोजेक्ट मिल रहा है, सिर्फ और सिर्फ दिल्ली या उड़ीसा नहीं, बड़े बड़े गुजरात, मुंबई फुंबई के अंदर भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोजेक्ट मिल रहा है टाटा पावर को। क्योंकि आज की डेट पे दोस्तों कुछ टाइम पहले एक न्यूज़ आया था, कोई एक बहुत बड़ा ब्रोकरेज कंपनीज ने टाटा पावर को इंडिया का सबसे वैल्यूएबल एंड सबसे अच्छा यहाँ पे जो पावर सेक्टर का कंपनी का दर्जा दिया। और दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे टाटा ग्रुप का ब्रांड वैल्यू तो है ही टाटा पावर के साथ। तो ये सारे सब कुछ मिला के आज एक ही दिन के अंदर शेयर प्राइस के अंदर करीबन 7% का जंप देखने को मिला। तो अब हम बात करेंगे टाटा पावर के ऊपर थोड़ा सा technical parameter, support level, next target क्या हो सकता है। अभी वीडियो को दोस्तों ध्यान से सुनना और ऑब्जर्व करना, हर एक पॉइंट को मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों टाटा पावर की अगर बात करें, आज की डेट पे जंप के बाद जो RSI index का नंबर निकल के आ रहा है 70.27। कोई भी शेयर का अगर 70 के ऊपर चला जाता है RSI तो उसे हम ओवरबॉट जोन कहा जाता है। तो सिंपल बात है, कंपनी का ये शेयर का जो RSI index है वो सीधा सीधा यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि ओवरबॉट जोन के ठीक एकदम बॉर्डर पे खड़ा हुआ है। एकदम बॉर्डर मतलब एकदम क्रॉस करके ऊपर बाहर नहीं चला गया, मतलब बहुत ज़्यादा हाईली ओवरबॉट में नहीं है 75 या 80, बट एकदम बॉर्डर में खड़ा हुआ है। अब टाटा पावर के अंदर दोस्तों एक बहुत ही शानदार पैटर्न फॉलो करते हैं ये शेयर। कैसा जो पैटर्न मैं आपको दिखाता हूँ। जब लास्ट टाइम इसके अंदर तेज़ी आया था, आपको याद होगा, शेयर सीधा सीधा 132 रुपये के आसपास टच किया था। उसके बाद क्या हुआ था, तभी मैं आपको वीडियो बनाया था कि अभी एंट्री ना लीजिए, क्योंकि बिगिनर स्पेशली ये गलती करता है कि शेयर में जब तेज़ी आता है उस टाइम पे एंट्री लेता है और उसके बाद जब शेयर में करेक्शन आता है उस टाइम पे बोलता है कि सर आपने तो बोला था खरीदने के लिए, मैं खरीद लिया, अभी लॉस में बैठा हूँ। तो ये चीज़ मैं आपको कभी नहीं बोलता हूँ। देखिए एंट्री लेने का भी वो टाइमिंग वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपको हमेशा शेयर में तभी एंट्री लेना चाहिए जब शेयर में करेक्शन हो। ये जो फेज यानी कंसोलिडेशन फेज में जो बीच में 2 महीना चला, ऑलमोस्ट 1.5 से 2 महीना, ये जो फेज है इसके अंदर ही आपको एंट्री लेना था, ना कि शेयर में जब अभी तेज़ी आएगा। अभी यहाँ पे बहुत सारा इन्वेस्टर्स इसको देख के अट्रैक्ट होकर एंट्री लेगा, ये गलत बात है। शेयर को पहले भागने दीजिए, उसके बाद शेयर जब थक जाएगा, सिंपल भाषा में बोल रहा हूँ आपको, जब करेक्शन होगा, कंसोलिडेट फेज में चलेगा, उसी टाइम आपको एंट्री लेना चाहिए कोई भी शेयर के अंदर। ये मैं सिर्फ टाटा पावर के लिए नहीं बोल रहा हूँ, कोई भी शेयर के लिए। तो बेसिकली टाटा पावर के अंदर जो आपका पहले एंट्री का लेवल था वो तो मैं आपको बहुत पहले ही बताया था, बहुत वीडियो बने तो मतलब एक दो नहीं, कोई मतलब ऐसा व्यक्ति मुझे कमेंट करके नहीं बता सकते कि सर आपने पहले क्यों नहीं बताया कि टाटा पावर के अंदर खरीदने के लिए, राइट। तो ये जो 115 से 20 रुपये का लेवल था वो टाटा पावर के लिए सॉलिड सपोर्ट बन रहा था, तो उसी लेवल पर आपको खरीदना चाहिए था। इसके पीछे रीज़न क्या है, देखिए आज की रेट पे अगर बात करें तो टाटा पावर आज ब्रेकआउट के बाद उसका जो अभी सपोर्ट लेवल के रूप में काम करेगा 130। अभी मैं आपको बोलूँगा कि अभी आप 1-2 दिन ऑब्जर्व कीजिए शेयर को, अगर आपको शेयर करेक्शन होने के बाद या अभी रिसेंटली 130 के आसपास शेयर मिलता है तो यहाँ पे आप बाई ऑन डिप स्ट्रेटेजी से शेयर को पिक कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। शेयर को, मेरे शब्द को ध्यान देना, लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि देखिए शॉर्ट टर्म में इसके अंदर हल्का फुल्का करेक्शन या थोड़ा सा लंबा कंसोलिडेशन फेज चल सकता है, बट लॉन्ग टर्म में दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। बेसिकली share market में पेशेंस का एक अलग सा वैल्यू है। आपके पास अगर पेशेंस है, अच्छा शेयर में निवेश किया, चुपचाप देखते रहिए, ये शेयर ही आपको कहाँ से कहाँ लेके जाएगा। तो पेशेंस का एक अलग वैल्यू है, ये मेरा वर्ड नहीं है, ये खुद वॉरेन बफेट जी ने कहा है। इसके पहले देखिए इसका जो चलने का पैटर्न जो कि मैं आपको डिस्कस कर रहा था, पहले जब देखिए शेयर प्राइस चल रहा था, ये 6 महीने का चार्ट पैटर्न है आपके पास, 80 रुपये पे शेयर में तेज़ी आया, कहाँ तक पहुँचा? 80 रुपये से सीधा सीधा 115 तक। यहाँ पे देखिए जो लेवल्स है 115 तक पहुँच गया था। उसके बाद देखिए क्या हुआ, शेयर में यहाँ पे करेक्शन हुआ, अच्छा खासा करेक्शन हुआ, 90 रुपये तक शेयर पहुँच गया। अब देखिए शेयर में जब तेज़ी आया, धीरे धीरे यहाँ पे तेज़ी हल्का एक बार बीच में यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से हल्का करेक्शन, फिर देखिए जब तेज़ी आया उसका जो प्रीवियस हाई है उसको क्रॉस करके ऊपर चला गया एंड फिर से नया हाई बना दिया 132। अब मज़े की बात देखिए, इस बार जब करेक्शन हुआ तो शेयर कहाँ तक पहुँचा? 116 तक पहुँचा। मुझे अच्छे से याद है जब मार्केट क्रैश हुआ था, बीच में एक दो बार वॉलेटाइल भी चल रहा था, तो शेयर प्राइस 116-17 तक गया था, ठीक है, नीचे की तरफ। इसके पीछे रीज़न क्या है, इसका जो प्रीवियस हाई था वो था 115 रुपये का लेवल, राइट, जो कि एक बार ये रेजिस्टेंस ब्रेक करके ऊपर चला गया, यानी उसका जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है ये आज के डेट पे टाटा पावर के लिए एक सॉलिड सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है, जो कि अभी भी सेम चीज़ होगा दोस्तों, जो लॉजिकल बात है। अभी जो इसका प्रीवियस जो 52 वीक्स हाई क्या था, 130 रुपये का लेवल, राइट, जहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद इसके अंदर करेक्शन आया। तो अभी देखिए शेयर प्राइस में जब ब्रेकआउट आ गया तो अभी ये शेयर और एक दो दिन भागने का चांस है। जब इसके बाद करेक्शन होगा तो मेरे ख्याल से शेयर प्राइस 130 या 35 के आसपास ही पहुंचेगा। उसके आसपास अगर आपको शेयर मिले तो बिना किसी डाउट के धीरे धीरे शेयर को उठाते रहना बाई ऑन डिप स्ट्रेटेजी से लॉन्ग टर्म के लिए। शेयर का चलने का मूवमेंट दोस्तों बहुत ही शानदार है। देखिए पहले जंप आता है, उसके बाद देखिए करेक्शन, फिर देखिए एक लंबा सा जंप, फिर देखिए करेक्शन, जंप, यहाँ पे काफ़ी लंबा समय यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज में चला। अभी देखिए शेयर में यहाँ पे जंप आने का टाइम हो चुका है। इस बार दोस्तों जब जंप आएगा, मतलब अभी जो आज के डेट में ब्रेकआउट के बाद मेरे हिसाब से 145 से 150 रुपये के आसपास पहुंच सकता है शेयर। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अभी शेयर में कहाँ तक जा सकता है। बट लॉन्ग टर्म में दोस्तों मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ, ये 4-5 साल आप वेट कीजिए, देख लेना यही शेयर आपको 1000 रुपये के ऊपर मिल जाएगा, क्योंकि शेयर का क्वालिटी है, बहुत ही क्वालिटी का शेयर है। उसके साथ साथ टाटा ग्रुप का जो ब्रांड वैल्यू है वो भी है, और पावर सेक्टर का कंपनी है जो कि फ्यूचर के लिए भी बहुत ही औसम है। आज की डेट में दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा कारोबार देखने को मिला, डिलीवरी भी बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिला। टोटल शेयर ट्रेडिंग हुआ है लगभग 9 करोड़ के आसपास शेयर, जिसके अंदर डिलीवरी देखने को मिला 30% के ऊपर। तो एट the end यही बोलूँगा दोस्तों, धीरे धीरे इन्वेस्ट कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। जो जो लेवल सपोर्ट मैंने आपको बताया वो आप मेंटेन करके चलिए, एंड कोई भी इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद भी एक बार अच्छे से स्टडी करना, उसके बाद ही कोई निवेश करना। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।